Hello friends, welcome to hemanshi's world. आज मैं आपके लिए बिल्कुल ही डिफरेंट सी रेसिपी लेके आई हूँ। ऐसी रेसिपी आपने शायद पहले कभी नहीं देखी होगी। वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल मत भूलिएगा, आपको रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और वीडियो के एंड में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूँगी, अगर मुझे आप उसका सही जवाब देते हो तो आप बहुत सारे प्राइसेस भी जीत सकते हो। तो ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये इंटरेस्टिंग सी रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप के करीब दही ली है। इसमें दो बड़े चम्मच के करीब मैं पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ और इसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ऑयल। तो दो बड़े चम्मच के करीब ही ऑयल डाला है। यहाँ पे कोई भी फ्लेवरलेस ऑयल आप ले सकते हो। और इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वनीला एसेंस वन फोर्थ टी स्पून के करीब। इन सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे दही जो है ज़्यादा खट्टे वाला नहीं होना चाहिए। इसके बाद इसके अंदर मैं देखिए डाल रही हूँ दो कप के करीब मैदा। आप चाहो तो गेहूँ का आटा भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद एक छोटे चम्मच के करीब मैं इसके अंदर बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ और दो चुटकी के करीब बेकिंग सोडा डाला है। इसके बाद इसके अंदर दूध डालेंगे और इसका गाढ़ा सा घोल बना लेंगे। तो यहाँ थोड़ा थोड़ा सा मैं दूध डालती जाऊँगी और इसको मिक्स करती जाऊँगी। मैंने इसके अंदर वनीला एसेंस का यूज़ किया है फ्रेंड्स, आप चाहो तो इसके अंदर इलायची का पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके मैंने एक कप के करीब दूध डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका गाढ़ा सा घोल बनाएँगे। इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए और ये थिक घोल बनेगा हमारा। ये देखिए इस तरीके से मैं इसको लगातार मिक्स करती जा रही थी। तो ये देखिए इस तरीके का जो है चिपचिपा सा गाढ़ा सा घोल बनेगा। ये देखिए जैसे डोसे का घोल होता है ना, उससे जैसा चिपचिपा होगा, लेकिन ये बहुत गाढ़ा घोल होगा। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे मैंने एक पाइपिंग बैग ले लिया है ग्लास में। अब इसमें आधा घोल मैं जो है इस पाइपिंग बैग में भर लूँगी। तो आधा जो है वो हम इसके अंदर भर लेंगे। ये देखिए इसको मैंने भर लिया है। तो रबड़ बैंड लगा के हम सिक्योर कर लेंगे। और आधा घोल है जो इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच के करीब कोको पाउडर। और इसके अंदर मैं थोड़ा सा दूध और डालूँगी ताकि कोको पाउडर अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो सके। तो ये जो दूसरा पार्ट है इसको हमने चॉकलेटी फ्लेवर का कर लिया है। ये देखिए इसको भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको भी जो है हम इस तरीके से पाइपिंग बैग के अंदर भर लेंगे। अगर आपके पास पाइपिंग बैग ना हो तो आप किसी जो है जलेबी वाला जो आता है ना डब्बा, उसमें भी भर सकते हो या फिर किसी बॉटल में भी भर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे मैंने ऑयल जो है मीडियम आंच पे गर्म करने के लिए रख दिया है। और ये जो है हम पाइपिंग बैग का आगे वाला हिस्सा काट लेंगे। और ये जो देखिए कैंची मैंने ले ली है यहाँ पे और इसको भी जो है हम आगे से चिकना कर लेंगे ऑयल में डिबा के। इस तरीके से चिपकेगी नहीं। इसके बाद ये देखिए पाइपिंग बैग जो है मैं ऑयल के ऊपर रख रही हूँ डायरेक्ट, ज़्यादा ऊपर नहीं रखना है। और इस तरीके से देखिए पाइपिंग बैग को दबाते जाएँगे और कैंची से जो है इसके छोटे छोटे पीसेस काटते जाएँगे। तो ये देखिए इस तरीके से जैसे गांठिए होते हैं ना, ऐसा ये जो है घोल गिरता जाएगा नीचे। और आप इसको जो है डिज़ायर्ड क्वांटिटी में आप काट सकते हो, जितना लंबा आपको रखना है। मैं देखिए बहुत ज़्यादा लंबा नहीं काट रही हूँ, तो आप इस तरीके से घोल को काटते जाइए।
और ये ऑयल में जाते ही एकदम से फूलने लगता है और बहुत ही टेस्टी और क्रंची और कुरकुरा हो जाता है। बाहर से टेस्टी, क्रंची और कुरकुरा लगेगा और अंदर से सॉफ्ट हो जाएगा और फूल जाएगा। बहुत ही फ्लफ़ी हो जाता है। अपनी साइज़ से दो से तीन गुना ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ऐसी रेसिपी फ्रेंड्स आपने शायद कभी नहीं देखी होगी। एक बार ये ज़रूर ट्राई करना, बहुत टेस्टी बनती है। ये देखिए इस तरीके से ये हमारे चॉकलेट वाले फ्राई हो गए हैं और बहुत टेस्टी लग रहे हैं। लेकिन ये अभी पूरी तरीके से नहीं बने हैं तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अब इसके बाद देखिए वाइट वाला जो है घोल, उसको भी मैंने पाइपिंग बैग को आगे से काट लिया है। इसको मैंने ज़रा मोटा काटा है आपको दिखाने के लिए कि शेप आप दूसरी भी ले सकते हो। अगर आप पाइपिंग बैग को पतला काटोगे तो आपके जो है पतले पतले शेप बनेंगे और आप मोटा काटोगे तो आपके मोटे मोटे शेप बनेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैं कैंची से काटती जा रही हूँ घोल को। इस तरीके से क्या है, आपका जो है बहुत ही आसानी से और झटपट से बन जाता है और एक जितनी क्वांटिटी में बनता है मतलब एक जैसी शेप में बनता है। वैसे आप चाहो तो हाथ से भी ये फ्राई कर सकते हो, लेकिन वैसे देखने में इतने सुंदर नहीं लगेंगे। पकोड़ा जैसा शेप हो जाएगा, ऐसे शेप भी एक जैसा आता है, अलग सा लगता है और बहुत ही अलग सी चीज़ लगती है करने में तो मज़ा भी आता है। तो ये देखिए, ये मैंने ये वाले भी वाइट वाले भी फ्राई कर लिए हैं, ये भी बहुत ही अच्छी तरीके से फ्लफ़ी हो गए हैं और बहुत ही प्यारा कलर आया है इनके ऊपर। तो देखिए, लग रहे हैं ना अभी से यमी, लेकिन इनको और ज़्यादा सुपर डुपर यमी बनाने के लिए अभी हम एक और चीज़ करने वाले हैं इनके साथ। फ्रेंड्स, अगर आपको अभी तक की रेसिपी पसंद आई है और यूनिक लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वो भी बना के इंजॉय कर सकें। तो फ्रेंड्स, इसको और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए अभी हमको एक शुगर सिरप बनाना होगा। तो यहाँ मैंने एक कप के करीब चीनी ले ली है एक खुले बर्तन में और इसके बाद इसके अंदर डेढ़ कप के करीब पानी हम डालेंगे। तो मैं इसी कप से नाप के डेढ़ कप के करीब पानी डाल रही हूँ। ये देखिए, और इसके बाद इसको मीडियम आंच पे हम उबलने देंगे। इसकी हमें जो है चाशनी नहीं बनानी है कोई तार वाली, इसको हमें बस तब तक उबालना है जब तक चीनी अच्छे से घुल नहीं जाती है। तो ये देखिए अभी पैंदे में चीनी है और इसको मैं थोड़ा सा और उबाल लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा जो घोल है ये तैयार हो गया है और ये जो चीनी है अच्छे तरीके से गल गई है। मैंने इसको एक मिनट चीनी गलने के बाद और उबाल लिया है और ये हमारा सिरप है जो ये तैयार हो गया है। पतला पतला सा सिरप होता है, चिपचिपा सा, और इसकी गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब इसके अंदर ये हम जो है हमारे वाइट वाले जो गुलगुले हैं ये इसके अंदर डाल देंगे। मैं इनको गुलगुले बोल रही हूँ, लेकिन ये जो है एक बिल्कुल अलग सी चीज़ है। इसके अंदर केक जैसा भी टेस्ट आएगा आपको, इसके अंदर जो है गुलगुले जैसा भी टेस्ट आएगा, इसके अंदर गुलाब जामुन जैसा भी टेस्ट आएगा। तो बहुत ही डिफरेंट सी चीज़ है, बिल्कुल अलग सी चीज़ है, आपको बहुत पसंद आएगी। और इसको मैंने बस डिप किया है और फटाफट से निकाल लिया है। इसको ज़्यादा देर गर्म सिरप के अंदर नहीं छोड़ेंगे हम, क्योंकि ये अंदर से बहुत सॉफ्ट हैं और ब्रेड जैसे हैं, तो एकदम से ये सिरप को जो है सोक कर लेते हैं।
तो मैंने फटाफट से डिबा के एक मिनट के अंदर ही निकाल लिया है, छोड़ना नहीं है। अगर आप इसको गर्म सिरप के अंदर छोड़ दोगे तो ये जो है खुल जाएंगे, क्योंकि ये केक जैसे हैं अंदर से। बहुत ज़्यादा फिर सिरप को जो है सोक कर लेंगे। तो इस तरीके से देखिए मैंने वाइट वाले भी डिबा लिए सिरप में और इस तरीके से ये चॉकलेट वाले भी मैंने जो है सिरप में डिप कर लिए थे। और इसके बाद इसके ऊपर हम जो है थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए और अलग से क्रंची टेस्ट के लिए तिल डाल रहे हैं। तो वाइट वालों पे मैं डाल रही हूँ ब्लैक वाले तिल। ये देखने में भी बहुत ही सुंदर लगते हैं, यूनिक लगते हैं और इनका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ, लग रही है ना बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़। बाहर से ये पकोड़े जैसा है और बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही डिलीशियस है, स्पंजी है और अंदर से देखिए सिरप से भरा हुआ केक है। तो ये बिल्कुल ही डिफरेंट स्टाइल की चीज़ है। I hope आपको बहुत पसंद आएगी। और ये देखिए ये हमारे चॉकलेट वाले भी बनके तैयार हो गए हैं। इसके ऊपर मैं वाइट वाले तिल डाल रही हूँ। ये कॉम्बिनेशन देखने में भी बहुत ही अलग लगेगा। तो ऐसी रेसिपी आपने शायद फ्रेंड्स कभी नहीं खाई होगी। अगर आपके घर पे गेस्ट आ रहे हैं या आप कोई फेस्टिवल कर रहे हो, कोई पार्टी वगैरह कर रहे हो, तो इस तरीके की यूनिक चीज़ आप अपने फ्रेंड्स को बना के सर्व कर सकते हो। ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। और बिलीव मी, एक बार आप ये बना के ट्राई कर लोगे ना तो आपको बार बार बनाना पड़ेगा, इतना टेस्टी है ये। तो I hope friends आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स इसके बाद आ जाती है आज के गिव अवे कॉन्टेस्ट की बारी। न्यू ईयर बस आने ही वाला है, तो गिव अवे का जो टाइम है बहुत कम बचा है आपके पास, फटाफट से पार्टिसिपेट कीजिए। और आज का क्वेश्चन ये है फ्रेंड्स कि मैंने ये जो सॉफ्ट स्पंजी केक गुलगुले हैं, इन इनको जिस सिरप में मैंने डिबाया था या सोक कराया था उसके अंदर चीनी और पानी का क्या रेशो था, फटाफट से इसका सही आंसर मुझे कमेंट करके बताइए। जितनी ज़्यादा बार आप कमेंट करोगे उतने ज़्यादा आपके चांसेस हो जाएंगे इस गिव अवे में जीतने के। और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना इस गिव अवे कॉन्टेस्ट के लिए कंपलसरी है, तो ज़रूर कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स ये कुछ दूसरे वीडियोस हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.